सरकार, EPFO, कर्मचारी, नियोक्ता और EPS95 pension में फंसा पेंच, पढ़िए डिटेल। क्या नियोक्ता EPF EPS में अधिक योगदान देने के लिए तैयार हैं? क्या उनके पास वित्तीय क्षमता है? सूचनाजी न्यूज़, छत्तीसगढ़। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, एम्प्लॉइज प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन और केंद्र सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट पर EPS95 pension भोगियों, EPS95 Pensioners की नजर टिकी हुई है। EPS95 pension राष्ट्रीय संघर्ष समिति के नेताओं की सरकार के साथ बैठक के बाद क्या हालात हैं, इस पर पेंशनर्स क्या सोच रहे हैं? कर्मचारी पेंशन योजना 1995, एम्प्लॉय PensionScheme 1995 के तहत न्यूनतम पेंशन, मिनिमम पेंशन 7,500 रुपये मिलेगी या नहीं? तमाम बिंदुओं पर पेंशन भोगी रामकृष्ण पिल्लई ने अपनी बात रखी है। इनका कहना है कि सरकार की अच्छी पहल है, आशा है कि इस बैठक से कुछ निकल कर आएगा। हालांकि मीडिया में प्रसारित उपरोक्त वीडियो के संदर्भ में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान दिया जा सकता है। 1. सरकार pension fund, government pension fund में नियोक्ता के रूप में 14% 18.50% का योगदान दे रही है, न कि सरकार के रूप में। लेकिन EPS में कर्मचारी नियोक्ता पेंशन योग्य वेतन का 8.33% दे रहे हैं, न कि सभी मामलों में कुल वेतन पर। अधिकतम पेंशन योग्य वेतन, लास्ट पेंशनेबल सैलरी, 15,000 तक सीमित है, जबकि सरकार नियोक्ता के रूप में 18.5% का योगदान बिना किसी सीमा के कुल वेतन पर देती है। क्या कर्मचारी EPF में नियोक्ता के पूरे योगदान को EPS में देने के लिए तैयार हैं? 2. क्या नियोक्ता EPF EPS में अधिक योगदान देने के लिए तैयार हैं? क्या उनके पास वित्तीय क्षमता है? 3. 1.16% सरकारी योगदान है, नियोक्ता के योगदान के रूप में नहीं। सरकार निजी क्षेत्र की नियोक्ता नहीं है। क्या सरकार अपना योगदान बढ़ाएगी? 4. क्या सरकार नियोक्ता कुल वेतन के आधार पर EPF EPS में अंशदान करने के लिए तैयार है? 5. क्या सरकार पेंशन योग्य वेतन सीमा को 15,000 रुपये से आगे बढ़ाने के लिए तैयार है? 6. क्या सरकार ऐसे पेंशन योग्य वेतन या बीच के आधार पर न्यूनतम पेंशन के लिए तैयार है? न्यूनतम पेंशन, पेंशन योग्य वेतन 10 पेंशन योग्य सेवा अभी 33 वर्ष।
7. क्या सरकार यूपीएस की तरह पेंशन योग्य वेतन का 50% पाने के लिए आवश्यक पेंशन योग्य सेवा को 33 वर्ष से घटाकर 25 वर्ष करने के लिए तैयार है? इधर पुरानी पेंशन तेजी से ट्रेंड कर रहा है। ओल्ड PensionScheme को लागू करने की मांग की जा रही है। एनपीएस के बजाय ओपीएस की बहाली की आवाज जोर पकड़ रही है। यूनिफाइड PensionScheme, EPS 95 pension और EPFO, क्यों डर रहे पेंशन भोगी? न्यूनतम पेंशन 1000 रुपये से मुक्ति दिलाएं। बुजुर्गों को 7,500 रुपये पेंशन दें। सूचनाजी news, Chhattisgarh. Unified pension scheme, UPS, EPS 95 pension, EPS 95 और EPFO शब्द इस वक्त काफी सुर्खियों में है। पीएम नरेंद्र मोदी से गुहार लगाई जा रही है कि पेंशन भोगियों, पेंशनर्स के मन की बात को सुने और न्यूनतम पेंशन, मिनिमम पेंशन 1000 रुपये से मुक्ति दिलाएं। बुजुर्गों को 7,500 रुपये पेंशन दें। पेंशनर सत्यनारायण हेगड़े का कहना है कि सरकार न्यूनतम पेंशन 7,500 रुपये देने से इनकार कर रही है और सरकार के मुखिया स्वयं इसे नकारने में सहायक हैं। क्या आपने उनकी सार्वजनिक रैलियों के दौरान देखा है? उन्हें महिलाओं, युवाओं के लिए सहानुभूति है, न कि वरिष्ठ नागरिकों के लिए, जो हम हैं, EPF pension भोगी जो वास्तव में हर महीने हजारों की संख्या में मर रहे हैं। जनता को गुमराह और ध्रुवीकरण का खेल खेला जा रहा है। जैस कि वह लोगों से बहुत प्यार करते हैं। लोगों ने इस बार संसद चुनाव में विफल कर दिया। 400 पार के बजाय केवल 272 दिए, जबकि अन्य दो सुपर पीएम नायडू और नीतीश ने उनके पंख काट दिए और उन्हें निर्देश दिए कि वे जो कहें करें। 3 राज्यों के चुनाव के बाद क्या होगा? पेंशन भोगी रमेश गौतम ने यूपीएस पर कहा, यह योजना अप्रैल 2025 से लागू होगी, तब तक आने वाले राज्यों के चुनाव खत्म हो जाएंगे। सरकारी कर्मचारियों को भी इस सरकार द्वारा मूर्ख बनाया जा रहा है। हमारे नेताओं को इस सरकार द्वारा वित्त पोषित किया जा रहा है। यही कारण है कि वे पिछले 10 वर्षों से कोई सख्त कार्रवाई नहीं कर रहे हैं और हमें मूर्ख बना रहे हैं। इधर पुरानी पेंशन तेजी से ट्रेंड कर रहा है। ओल्ड PensionScheme को लागू करने की मांग की जा रही है। एनपीएस के बजाय ओपीएस की बहाली की आवाज जोर पकड़ रही है। EPS 95 pension पर अंबानी, अडानी के बाद मोदी सरकार को लोकसभा में घेरेंगे राहुल गांधी।
EPS 95 pension भोगियों ने अपनी न्यूनतम पेंशन 1000 रुपये से बढ़ाकर 7,500 रुपये करने की मांग के लिए राहुल गांधी से समर्थन मांगा है। वे राहुल के प्रभावशाली विपक्षी नेता होने के कारण उनसे संसद में इस मुद्दे को उठाने की अपेक्षा कर रहे हैं। EPS 95 employees pension scheme 1995 pension भोगियों ने अपनी न्यूनतम पेंशन 1000 रुपये से बढ़ाकर 7,500 रुपये करने की मांग की है और इसके लिए उन्होंने राहुल गांधी से समर्थन मांगा है। इस मुद्दे को उठाने के लिए विपक्षी नेता राहुल गांधी के पास पत्र लिखे जा रहे हैं, क्योंकि लोकसभा में उनकी मौजूदगी और भाषणों से उन्हें केंद्र सरकार के खिलाफ एक मजबूत आवाज माना जाता है। पेंशन भोगियों की रणनीति में बदलाव। बता दें, काफी लंबे समय से न्यूनतम पेंशन में बढ़ोतरी की मांग कर उठ रही है, लेकिन पिछले 8 सालों से EPS 95 pension भोगी बीजेपी नेताओं के प्रति धीरज रखे हुए हैं। अब चुनाव के बाद बीजेपी के बहुमत से पीछे हटने के साथ ही पेंशन भोगियों ने अपनी रणनीति बदल दी है। अब उनका उद्देश्य राहुल गांधी के माध्यम से अपनी मांगों को ज्यादा जोर-शोर से उठाना है। EPS 95 संघर्ष समिति की भूमिका। EPS 95 राष्ट्रीय संघर्ष समिति ने इस मुद्दे को राजनीतिक स्तर पर उठाया है। समिति के अध्यक्ष अनिल नामदेव और अन्य पदाधिकारियों ने छत्तीसगढ़ के कांग्रेस अध्यक्ष और अन्य राजनीतिक नेताओं से मिलकर इस मुद्दे को विस्तार से बताया है। पेंशन भोगियों की दुर्दशा। वर्तमान में 78 लाख गरीब वृद्ध वरिष्ठ EPS 95 pension भोगियों का जीवन चरणांत में बेहद कठिन परिस्थितियों में बीत रहा है। इस बड़े समुदाय की पीड़ा और आर्थिक संकट को देखते हुए उनकी मांगों को मंजूरी दिलाने के लिए अब पेंशन भोगियों द्वारा राहुल गांधी से गुहार लगाई जा रही है। राजनीतिक उम्मीदें और भविष्य की दिशा। राहुल गांधी के विपक्षी नेता के रूप में प्रभावी भूमिका निभाने की संभावना से पेंशन भोगियों को उम्मीद है कि वे उनकी न्यूनतम पेंशन वृद्धि की मांग को संसद में मजबूती से उठाएंगे और उनकी आवाज बनेंगे। इस मुद्दे की सफलता न सिर्फ पेंशन भोगियों के लिए न्याय सुनिश्चित करेगी बल्कि राजनीतिक स्तर पर भी उनकी स्थिति को मजबूत करेगी। EPS 95 न्यूनतम पेंशन बढ़ोतरी पर EPFO और केंद्र सरकार की बैठक, बदलाव की बनी संभावना, जाने पूरी खबर।
EPFO और केंद्र सरकार ने EPS95 pension भोगियों के लिए बैठक की, जिसमें पेंशन बढ़ोतरी पर चर्चा हुई। पेंशन भोगियों ने न्यूनतम पेंशन 7,500 रुपये और उच्चतर योगदान दरों की मांग की है। सरकार से योगदान बढ़ाने की उम्मीद है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन EPFO और केंद्र सरकार ने हाल ही में EPS95 pension भोगियों के संबंध में एक महत्वपूर्ण बैठक की, जिसमें पेंशन की न्यूनतम राशि को बढ़ाने के विकल्पों पर चर्चा की गई। इस बैठक के प्रमुख बिंदुओं और पेंशनर्स की प्रतिक्रियाओं को देखते हुए यह स्पष्ट होता है कि आगामी दिनों में पेंशन संरचना में कुछ महत्वपूर्ण परिवर्तन हो सकते हैं। पेंशन भोगियों की मुख्य चिंताएं। सरकारी योगदान। पेंशन भोगी रामकृष्ण पिल्लई के अनुसार सरकार द्वारा पेंशन फंड में नियोक्ता के रूप में 14% से 18.5% तक का योगदान दिया जा रहा है। यह योगदान कुल वेतन के आधार पर होता है, जो पेंशन भोगियों के लिए एक सकारात्मक पहलू है। न्यूनतम पेंशन की मांग। पेंशन भोगियों ने न्यूनतम पेंशन को 7,500 रुपये तक बढ़ाने की मांग की है, जिसे सरकार द्वारा विचाराधीन बताया गया है। यह वृद्धि पेंशन भोगियों की आर्थिक स्थिति में सुधार लाने के लिए महत्वपूर्ण होगी। पेंशन योग्य वेतन सीमा। वर्तमान में पेंशन योग्य वेतन की सीमा 15,000 रुपये है, जिसे बढ़ाने की मांग की जा रही है। इससे पेंशन भोगियों को अधिक पेंशन लाभ मिल सकेगा। सरकारी और नियोक्ता योगदान। पेंशन भोगियों ने यह भी मांग की है कि सरकार और नियोक्ता कुल वेतन के आधार पर अधिक योगदान दें, जिससे पेंशन फंड में बढ़ोतरी हो। सेवा अवधि और पेंशन। पिल्लई ने यह भी उल्लेख किया कि पेंशन योग्य सेवा को 33 वर्ष से घटाकर 25 वर्ष करने की मांग की जा रही है, जिससे पेंशन भोगियों को अधिक लाभ मिल सके। संभावित परिणाम। इस बैठक से उम्मीद है कि सरकार और EPFO की ओर से कुछ सकारात्मक कदम उठाए जाएंगे, जिससे पेंशन भोगियों की आर्थिक स्थिति में सुधार हो सके। पेंशन भोगियों के लिए यह एक महत्वपूर्ण समय है, क्योंकि उनकी दीर्घकालीन सेवा और योगदान के लिए उचित पारिश्रमिक की आवश्यकता है। इस तरह की चर्चाएं और बैठकें पेंशन भोगियों के लिए नई आशाएं जगाती हैं और सरकार की प्रतिबद्धता को दर्शाती हैं कि वह अपने वरिष्ठ नागरिकों की चिंता करती है और उनके अधिकारों की रक्षा के लिए प्रयत्नशील है।